Hello, Good Morning and Welcome Back Friends आप देख रहे हैं Golden Air Education YouTube चैनल आज के इस वीडियो में बात करेंगे 4 अगस्य रिलेटेड जितने भी important current affair बनती हैं सारे इस वीडियो में complete करेंगे साथी काफ़ी सारे extra facts भी यहाँ पर discuss करेंगे सो पूरे लेसन को थ्यान से और लास्ट सक आप जरूर देखिएगा इसकी PDF आपको मिल जाएगी नीची वीडियो के description में साथी यहाँ पर इस जो अपना एक exam टोपर application है इसका link भी आप पर नीची description में मिल जाएगा जहां से आप इसे भी download कर सकते हैं तो देखिए सबसे पहले लास्ट वीडियो की जो quiz थी उसकी बात कर लेते हैं कौसन था कि हाल ही मना गया वीसू पर्व किस राज्जी से समान दित है तो देखिए जो वीसू फेस्टिवल है यह केरल के अंदर मना आया जाता है यह आप ठेहन रखे गए केरल का तिवार है चलिए अब बात करते हैं आज की कर अंदर फिर की देखिए पहला कौसन है हाल ही निम्न में से किसे गिन्नी के सर्वच नागरिक सम्मान नैसन और आफ मेरिट से सम्मानित के गया है तो सही अंदर फिरी रामनात कोविन देखिए जो भारत की राष्टवती है वरतमान में इनही को जो गिन्नी का सरवच नागरिक सम्मान इन इसन आफ मेरिट इससे यह सम्मानित किया गया है ठीक है देखिए यह जो अवार्ड है यह दिया जता है कोई भी व्यक्ति जो मतलब की भारत गिन्नी के बीच में जो आपसी समंद है उसको बढ़ावा देनता है या फिर उसमें सुधार करने का जो कार्य करता है तो उनको जो है ये अवार्ड दिया जाता है ठीक है जो की हाल ही राष्टपती गामनाथ कोबिंजी को दिया गया है ठ इसकी जो कैपिटल है ओ है क्रोन के ठीक है कॉंट जो है कैपिटल है और जो करेंशिय ओ है जॡुगिन्योन फ्रेंक जो है इसकी करेंशिय ठीक है यतना अप्ध्यान रख्वेगा चलिए अगला कोसर देख लेते है अपना हालही पारित अवेद गतिविती रोक्ताम अधिनियम बिल 2019 के समंद में कौन सा तथ्य सही है तो देखिए यहाँ पे जो यह बिल है इसको जो हालही में राजिसबा ने जो है मंजुरी दे दिये फिर यह जो बिल है यह अवेद अधिनियम रोक्ताम इसको हालही जो है राजसभा द्वारा पास पारित कर दिया गया है ठीक है और इसका जो उद्धेश से है आतंक भाती गती विदियों पर रोक लगाने के मकसर सही इस बिल को जो है अभी रिसेंटली जो राजसभा उसने पास कर दिया है ठीक है तो आपका A और B सही है तो अंसर क्या हो जाएगा उप्योक्त दोनों सही है A और B ठीक है इस अधिनेयम के संदर्ब में चलिए, अगला कसन देख लिजिए अपना हाल ही खबरों में रहे पसमीना के समंध में कौन सा कथन सही है तो देखिए पसमीना जो है एक उच्च उण क्वुनवक्त वाली कस्मीरी उन है एक उन है high quality उन है जिसको नाम दिया रहा है पस्मीना ठीक है पस्मीना जो है इसके लिए ये हालही में पसमिना परएक्षण के अंदर की, जो स्ताप्णा की गई है, जो जम्मो कसी मिने जो लेया है, वहीं पर इसके लिए परएक्षण के अंदर है, ये स्तापित करने की, जो है मंजूरी दी गई है ठीक है और यह जो है यह मालरा बकरी से प्राप्त होती है जो पस्मीना उन होती है यह किस से प्राप्त होती है और ये वाला point इसका current से related है ठीक है चलिए अगला question देख लेते हैं अपना केंदर सरकार ने किस company की सिधारी के साथ खनीज विदेश इंडिया लिमिटेड का काबिल की सिधापन आप ने किये है जिसको सोट में काबिल नाम दिए गया है और इसकी सिधापना जो की है और केंदर सरकार ने किसके सियोग से की है जो नाल को जो company है इसके सियोग से हिंदुस्तान Corporal Limited जो है इसी के सहीयोग से और जो Mindal Exploration Company है इन तीनों के सहीयोग से जो है तीनों के सिदारी से जो ये काबिल नाम की जो मतलब की है इसकी जो है स्तापना को मंजूरी दी है या फिर इसकी स्तापना की है इन तीनों की जो है सिदारी है इस खनीज विदेश इंडिया Limited के अंद इस काबिल का इस्तापित करने का इसका उद्दिस यह इए देश में जो खनी जो कि आप पूरती है उसको उसमें व्रद्दी करने के मक्सद से ही इसको मुझव की इस्तापित किया गया है ठीक है फिर देखिए अगला कॉस्टन है किस भारतीय मूल की महिला को मिस इंगलेंट 2019 इन्हीं सब्सक्राइब का इनचों हो गए मैं यह Mississippi मिन सब्सक्राइब तो इतना आप तेहन रख लीजीगा, चलिए, अगला कौसन देखिए अपना, हाल ही किस राजजे सरकार द्वारा, वल ही डिक्रीयोजना की जो है, सुरुआत की गई है, तो सही अंशुग आपका, गुजरात, देखिए, जो यहाँ पर वहल ही डिक्रीयोजना है, यह गुजर कि दवारे पिर गुजराद सरकार के दवारा शुरू की गई है जो गुजराद के मुख्य मंतरी है वीज्य रूपानी उन्ही की दवारा इसको हाली में लॉंच किया गए है ठीक देखे योजना का उध्धिष से क्या है जो योजना का मेन मक्सद हो वो है बाली का प्रोसान या कल्यान योजना जो है इत्रिकी की है जिसका मतलब की उद्धिक है बाली का प्रोसान देना और फिर उनका कल्यान करना ही इस योजना का मक्सद है इसके तैफ जो उच्सिक्स्या के लिए जो भी सात्राई होंगी उनको एक लाइक रूपएうんकी उनको 1,005 रूपए तक की साइता रासी उपलब्ध करवाय जाएगी higher education के लिए साथी इसाधी वग्दि के लिए भी जो है CNAPS से जुड़ने वाला एक मात्र भारतिये बैंक कौन सा बन गया है तो आंशोगा आपका भारतिये स्टेट बैंक भारतिये स्टेट बैंक जिसको SBI कहते हैं ठीक है ये हाल ही में CNAPS से जुड़ने वाला एक मात्र भारतिये बैंक बन गया है ये CNAPS क्या है चीन की एक अगरि धान रखना ही है रजनीश कुमार है और इसका हेड़क्वाटर मुंबई के अंदर है और मोशली इसकी इस्तापना भी पूछ लियाती है धान रखना एक जुलाई 1955 के अंदर जो है इसकी इस्तापना हुई थी छीक है फिर देखिए अगला सेपना निम्नमे से किस समय अंतराल को विश्व इसतनपान सब्ता के है चलिए नेक्स्ट कॉसं देखिए अपना निम्नमे से किसे भारतिये लेखा माहा नियंतरक CGA के रूप में चुना गया है तो देखिए नए लेखा माहा नियंतरक जो चुने गया है बहारत के जिसको सोट में CGA कहते हैं वो कौन चुने गया है गिरी राज प्रसाद गुपता को चुना गया है त्यान रखिएगा गिरी राज प्रसाद गुपता जिनोंने अहाल ही इस्तान लिया है एंथनी लियान जुआला जो है ये इस से पहले इस पद पर थे और इनी का इस्तान इनोंने लिया है गिरी राज प्रसाद ने लेखा माहन इंतरक के रूप में छीक है पिर देखिए अगला कोसे ने अपना परियावरण संरक्षण के लिए किस राज्य सरकार ने सेव ग्रिन इस्टे क्लिन नामक अभियान की शुरूआँ की है तो यह जो अभियान है यह शुरू किया है पस्सिम बंगाल सरकार ने ठीक है इतना आप ध्यान रखिएगा दिखे इसका उद्देश से इसे नाम से आपको पता चली रहा है हरियाली और प्रियावरन सरक्षन को बढ़ावा देने के मकसद से यह अभियान शुरू किया गया है और यहां हम पस्सिम बंगाल की बात कर रहे हैं तो जो गवर्नर है वो कोन है ममता बनर जी है और बाकी यहा में गवर्न नर्याने की राज जेपाल है और सीम कोन है ममता बनर जी है ठीक है चलिए अब आज की बात क्विज की बात कर लेते हैं देखे कोसन है आज का विश्वे बैंक के मुख्य वित्ति अधिकारी सी एफो नियुक्त होने वाली प्रथम महिला कोन है यह आपको बताना है आप मनलब की जो विश्वे बैंक की प्रथम महिला कोन बनी है यह आपको बताना है ठीक है तो इस वीडियो को ज्यादा स्यादा लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें साथी यहां आगे की अपडेट्स के लिए जो बेल आइकन है इसे नहीं थेंक्यू सो मच पर वाचिंग अस धन्यवाद